जब हम किसी को प्रणाम करते हैं, उन्हें नमस्कार करते हैं, या हमें कोई प्रणाम करता है, तो अनायास ही हमारे मूँ से निकलता है, खुश रहो, God bless you, सदा सुखी रहो, ये जो प्रणाम के उत्तर में हमारे मूँ से निकलते हैं न, ये कोई साधारन शब्द नहीं है, ये इन बातों को महत्व देना बंद करते जा रहे हैं पर यकीन मानिए जो प्रणाम के जवाब के रूप में आशरवाद हमें मिलता है यह हम किसी को देते हैं वो सौ फीस दी चमतकारिक शब्द होते हैं बेश कीमती शब्द होते हैं एक बहुत प्यारी कथा कहने जा रही हूं महाभारत का युद्ध चल रहा था एक दिन दुर्योधन के व्यंग से आहत होकर भीश्म पितामा ये घोशना कर देते हैं कि मैं कल पांड़ों का वद्ध कर दूंगा इस घोशना का प क्षट की आशंक्या से परिशान हो जाते हैं तभी श्री lange द्रवपदीं से कहते हैं तुम अभी मेरे साथ चलो श्री點 द्रॉपदी को लेकर सीधे पितामा भीष्म के शिवर में पहुच जाते हैं श्री क्षन स्वम्त शिवर के पहर खढ़े हो जाते हैं पर वर तो पिता महा भीश्म के मुख से द्रौपदी के लिए ये आशिरवाद निकला अखंड सौभाग्य वति भाव जैसे ही ये आशिरवाद उनके मुख से निकला उसी शन उन्हें स्मरण हो आया कि आज ही तो उन्होंने पांडवों के वत की घोशना की थी और स्वम ही उन्होंने द्रौपदी को अखंड सौभाग्य वति रहने का आशिरवाद दे दिया फिर पिता महा भीश्म ने द्रौपदी से पूछा पुत्री क्या तुम इतने रात को यहां अकेली आई हो या तुम ही यहां श्रीक रिश्न लाए हैं तब द्रौपदी ने कहा जी पिता महा और वो शिवर के बाहर ही खड़े हैं शिवर से बाहर निकल कर दोनों ने एक दूसरे को प्रणाम किया और पिता महा भीश्म ने कहा मेरे एक वचन को मेरे ही दूसरे वचन से काटने का काम केवल क्रिश्न ही कर सकते हैं शिवर से वापस लोटते समय, श्री कृष्ट में द्रौपती से कहा, तुम्हारे एक बार जाकर पिता महा को प्रणाम करने से, तुम्हारे पतियों को जीवन दान मिल गया है, अगर तुम प्रति दिन भीश्म धृत्रास्ट द्रोणोचारे आदी को प्रणाम करती होती, और हर घर में कलह कलेश का वातवरन रहता है, वो कहीं न कहीं इस बात के मूल से जुड़ा है, कि हम संसकार भूलते जा रहे हैं, हम जाने अंजाने अपने बड़ों की उपेक्षा करने लगे हैं, याद रखना कि हर चीज पैसे से खरीदी नहीं जा सकती, और ये भी याद रख कि हर बात का जवाब गूगल से नहीं मिलता, उसके लिए बुजर्गों के पास भी बैठना पड़ता है, शरीर की खुराक के साथ साथ हमारी आत्मा को भी खुराक चाहिए, जो संसकारों से हमें मिलती है, हम भूलते जा रहे हैं आशरवाद के महत्व को, आशरवाद एक की तरह होता है, जो हर बाधा से हमारी रक्षा करता है, कितनी सुन्दर बात कही है किसी ने, प्रणाम अनुशासन है, प्रणाम शीतलिता है, प्रणाम आदर सिखाता है, प्रणाम से सुविचार आते हैं, प्रणाम जुकना सिखाता है, प्रणाम क्रोध मिटाता है, प्रण प्रणाम अहंकार मिटाता है प्रणाम हमारी संस्कृति है आप सभी को मेरा साधर प्रणाम फिर मिलेंगे दोस्तों अगली वीडियो के साथ तब तक के लिए अपना खयाल रखना और हमेशा मुस्कुराते रहना प्रणाम आपल अभके साथ झाया रखना हमेशा शुन इाट भ्रणाम वीडियो के कर दोस्तों आ वीड़े के साथ objectives